नमस्कार दोस्तों, RAONE Stock Market में आप सभी का स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले एक पेनी स्टॉक के बारे में जिसका नाम है Vodafone Idea. अगर आपको वर्स्ट में बेस्ट कोई स्टॉक चाहिए तो आप Vodafone Idea के साथ जा सकते हैं। ऐसा मैं क्यों कर रहा, उसके पीछे तीन ब्रेकिंग न्यूज़ है। तीनों न्यूज़ अगर सच हो जाते हैं तो Vodafone Idea में इतनी तेज़ी आ सकती है कि स्टॉक लगातार हंड्रेड के ऊपर जा सकते हैं। देखिए उसके रीज़न भी देखेंगे कौन से तीन ब्रेकिंग न्यूज़ है, पूरे डिटेल में स्टडी करने वाले। लेकिन उससे पहले Disclaimer, देखिए पेनी स्टॉक है, क्योंकि ऐसे जो पेनी स्टॉक रहते हैं बहुत ही रिस्की रहते हैं। अगर आप रिस्की प्लेयर है, आपको रिस्क लेना पसंद रहता है, तभी स्टॉक के साथ जा सकते हैं। ये तो हो गया Disclaimer. तो चलिए देख लेते हैं ऐसे कौन से तीन ब्रेकिंग न्यूज़ है जो Vodafone Idea को नॉन स्टॉप हंड्रेड के ऊपर लेके जा सकते हैं। जो पहला यहाँ पे ब्रेकिंग न्यूज़ देख सकते हैं, जैसे कि कल के दिन में आता तो लगभग चार पाँच परसेंट की जोरदार तेजी आई थी Vodafone Idea में। जो भी न्यूज़ है यहाँ पे रिपोर्ट के द्वारा सामने आ रहे। देखिए जो अमेजोन है लगभग बीस हज़ार करोड़ का इन्वेस्टमेंट करने का सोच रहे हैं वोडाफोन में। तो आप लोग बो, बोलेंगे यहाँ पे डूबती हुई जहाज़ में क्यों यहाँ पे अमेजोन इन्वेस्टमेंट कर रहा है। देखिए ऐसा नहीं, इंडिया का पॉपुलेशन आप लोगों को पता रहेगा लगभग एक सौ पचास करोड़ के आसपास है, मतलब देख सकते हैं। और मार्केट में कितने प्लेयर अवेलेबल है, सिर्फ दो प्लेयर अवेलेबल है बड़े जो telecomsector में काम करते, एक है जियो और दूसरा है एयरटेल। अगर तीसरा प्लेयर भी आता है तो उनको कोई दिक्कत ही नहीं होगी, बहुत सारा उनको नेट प्रॉफिट बन सकता है अगर telecomsector से, क्योंकि एक सौ पचास करोड़ में सिर्फ दो प्लेयर, मतलब सोच सकते हैं बहुत ही कम यहाँ पे कंपटीशन है। अगर कोई बड़ी कंपनी Vodafone Idea को सपोर्ट करती है, क्योंकि Vodafone Idea को बहुत ही ज़्यादा फंड रेजिंग की यहाँ पे ज़रूरत है, क्योंकि आप लोगों को पता रहेगा उनके ऊपर agr dues लगभग साठ हज़ार करोड़ के आसपास है, उसमें से बैंक का कर्जा अलग से। अगर कोई बड़ा प्लेयर आता है और Vodafone Idea में इन्वेस्टमेंट करता है तो बहुत बड़ा Rocket बन सकता है Vodafone Idea, नॉन स्टॉप पचास साठ रुपये के ऊपर जा सकते हैं। देखिए इसके बदले Vodafone Idea को क्या करना पड़ेगा, जो इक्विटी शेयर है कोई भी इसमें पैसा लगाते हैं उनको देना पड़ेगा। तो अमेजोन में भी यहाँ पे स्टेक ले सकता है, Vodafone Idea में इन्वेस्टमेंट कर सकता है। ये तो होगा पहला पॉजिटिव पॉइंट्स। दूसरा पॉइंट भी देखते हैं कौन सा है। जो दूसरा पॉजिटिव पॉइंट ये है कि जो आप लोगों को पता रहेगा कुमार मंगलम करके, कुमार मंगलम बिरला करके, तो ये बहुत ही बड़ी यहाँ पे पर्सन है। तो उन्होंने बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट दिया है। तो उन्होंने ये बोला है कि जो Vodafone Idea के दिन थे वो ख़राब दिन चले गए, तो बहुत ही अच्छे दिन आने वाले Vodafone Idea में। तो देखिए इनका जो स्टेटमेंट है बहुत ही बड़ा है, क्योंकि जो कोई भी अगर बड़ा पर्सन यहाँ पे स्टेटमेंट करता है तो ऐसा ऊपर से ऊपर से नहीं करेगा, क्योंकि पूरा एनालिसिस करेगा उसके बाद यहाँ पे स्टेटमेंट देता है। और आप लोगों को पता रहेगा प्रमोटर होल्डिंग भी बहुत ज़्यादा है। तो अभी तक जो कुम-, कुमार बिरला है उन्होंने अभी तक अपना स्टेक बेचा नहीं। देख सकते हैं प्रमोटर होल्डिंग कितने, लगभग सेवेंटी फाइव के आसपास यहाँ पे प्रमोटर होल्ड करके बैठे Vodafone Idea में। मतलब सोच सकते हैं अगर उनको बेचना रहता तो कभी भी बेच के निकल सकते हैं Vodafone Idea से, लेकिन अभी तक उन्होंने बेचा नहीं। तो बहुत ही अच्छा पॉजिटिव साइन है Vodafone Idea के लिए। तो आगे जाके देखते हैं कि जो बिरला जी का स्टेटमेंट है वो सच हो पाता है कि नहीं। ये तो हो गया दूसरा पॉजिटिव पॉइंट्स। तीसरा पॉइंट भी देखते हैं कौन सा है।
जो तीसरा पॉजिटिव पॉइंट्स ये है कि गवर्नमेंट गवर्नमेंट Vodafone Idea को बचाना चाहते हैं, उसके पीछे बहुत ही बड़ा लॉजिक है। देखिए, अभी तो मार्केट में दो ही प्लेयर अवेलेबल है, एक तो एक जियो, उसके बाद एयरटेल। अगर कस्टमर जाएगा जियो के पास, अगर उनको अच्छा नहीं लगा तो वापस से जाएगा एयरटेल में, अगर एयरटेल अच्छा नहीं लगा तो वापस से आएंगे जियो में। जो तीसरा प्लेयर है Vodafone Idea, बहुत ही स्ट्रगलिंग मोड में। इसके वजह से क्या हो रहा है, जो भी कस्टमर है जो Vodafone Idea के कहाँ पे जा रहे हैं, एयरटेल और जियो के पास। अगर गवर्नमेंट इसको बचाना क्यों चाह रहे हैं, क्योंकि अगर Vodafone Idea डूब गया तो सिर्फ मार्केट में दो ही प्लेयर बचेंगे, एयरटेल और जियो। तो मार्केट में बहुत ही बड़ी ड्यूओपॉली यहाँ पे क्रिएट हो सकती है और कस्टमर की लूट हो सकती है। क्योंकि अगर दोनों एक साथ यहाँ पे डिसाइड करते हैं कि जो भी पैकेज अपना जो रहता है रिचार्ज मोबाइल का, अगर वो बढ़ाना का सोचते तो यहाँ पे कस्टमर को दिक्कतें हो सकती है, यहाँ पे महंगाई बढ़ सकती है telecomsector में। तो गवर्नमेंट चाहती है कि Vodafone Idea यहाँ पे स्ट्रगलिंग मोड से बाहर आ जाए और मार्केट में अच्छा बिजनेस करे। तो एटलीस्ट तीन तो यहाँ पे प्लेयर बड़े मार्केट में बिजनेस करेंगे और यहाँ पे कस्टमर की लूट होना बंद हो जाएगी। तो गवर्नमेंट ने आपने देखा रहेगा बीच में यहाँ पे गवर्नमेंट जो Vodafone Idea है इसमें भी स्टेक लेके रखा था, यहाँ पे बात कर रहे थे जो गवर्नमेंट है, तो लगभग यहाँ पे दस रुपये के आसपास उन्होंने बोला था कि Vodafone Idea में स्टेक लेंगे। ये तो इसके तीन पॉजिटिव पॉइंट्स। देखिए, अगर आप कोई दस रुपये के आसपास कोई पेनी स्टॉक ढूंढ रहे तो उसमें अच्छा है Vodafone Idea है, क्योंकि गवर्नमेंट इसको बचाने की कोशिश कर रही है। और जो दूसरा आपको स्टॉक पता रहेगा जो है येस बैंक। येस बैंक को क्यों बचा रहा है गवर्नमेंट, क्योंकि एक बैंक है, अगर बैंक डूब जाते तो पूरे लोगों का यहाँ पे भरोसा टूट जाता है। तो ये दोनों स्टॉक बहुत ही मतलब अच्छे तो नहीं है, लेकिन वर्स्ट में बेस्ट है पेनी स्टॉक में। रिस्क क्यों है, क्योंकि इसका आप चार्ट पैटर्न देख सकते हैं बहुत ही रिस्की है, लगभग माइनस एटी वन परसेंट के रिटर्न दिया लाइफ टाइम में। और दूसरी पॉइंट यहाँ पे क्या है, जो दूसरा पॉइंट ये है कि agr dues बहुत ही ज़्यादा है, लगभग साठ हज़ार करोड़ के आसपास यहाँ पे इनको पैसा देना है गवर्नमेंट को। और जो बैंक का कर्जा बहुत ही ज़्यादा है, तो बैंक बीच बीच में बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं Vodafone Idea को। तो आपको ये रिस्क पॉइंट देख के अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, आपकी रिस्क टेकिंग एबिलिटी पहचाने कितना यहाँ पे पैसा आप रिस्क में डालने के लिए तैयार हैं। पाँच सौ हज़ार रुपये डाल सकते हैं तो डाल के चल सकते हैं। जिस दिन यहाँ पे वोडाफोन Vodafone Idea अच्छा बिजनेस करेगी, नेट प्रॉफिट ज़्यादा आता है, यहाँ पे बड़ा इन्वेस्टमेंट आता है, तो जाके यहाँ पे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अभी तो बहुत ही रिस्की है, तो थोड़ा धीरे धीरे करके एस I P mode में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। ये तो थे तीन आज के ब्रेकिंग न्यूज़। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर सकते हैं।